दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि gas plant के प्रमुख भाग व उनके कार्य। gas plant क्या है और gas plant में कौन से कौन से भाग होते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं। gas plant के निम्नलिखित प्रमुख भाग होते हैं। Number 1 bonnet, number 2 retard, number 3 hydraulic box, number 3 test cock, number 4 oil siphon, number 5 stand pipe, number 6 siphon box, number 7 inlet pipe, number 8 inspection सुराख, नंबर 9 तेल tank, number 10 man valve, 11 fire box, 12 fire bricks, number 13 जो हम हर ब्रिक्स का प्रयोग करते हैं, ब्रिक्स के ऐसा होना चाहिए, ब्रिक्स स्टैंड होना चाहिए जिसके ऊपर हम ब्रिक्स को रखते हैं। फायर ब्रिक्स क्या होती है, वो लाल हो जाएंगे लेकिन जलेंगे नहीं, आग नहीं लग सकती उससे। उसके बाद आता हमारे पास, हम आपको बताते हैं पूरा उनका कार्यविधि। बोनट, यह एक बैंड पाइप होता है, इसे रिटार्ड के साथ लेड द्वारा जोड़ा जाता है। यह कास्ट आयरन की बनी होती है। रिटार्ड द्वारा जो gas बनती है वह इससे होकर हाइड्रोलिक बॉक्स में और gas वहां से डिलीवरी पाइप से होती है, होती हुई गैस होल्डर में चली जाती है। gas को चालू करने से पहले यह देखना जरूरी है कि इसका पेंदा पिघले हुए सिक्के पर बैठ गया है।
या नहीं, इसमें किसी प्रकार की लीकेज नहीं होनी चाहिए। यदि लीकेज होगी तो गैस बनने की बजाय उसमें आग लग जाएगी, क्योंकि उसके अंदर हवा प्रवेश कर जाएगी, इसलिए लीकेज नहीं होनी चाहिए। नंबर 2, रिटार्ड। एक बड़ा ड्रम है, इसका निचला सिरा बंद और ऊपर से खुला रहता है। जिस प्रकार गर्म पानी के लिए बॉयलर फिट करते हैं, उसी प्रकार से गैस बनाने के लिए इसे प्रयोग करते हैं। गैस बनाने के लिए रिटार्ड को पहले अच्छी तरह लाल गर्म किया जाता है। भट्टी के अंदर इसे देखने के लिए लाल गर्म हो या नहीं, इसके लिए एक सुराख बनाया जाता है। रिटार्ड की गर्मी पर ही गैस का बनना निर्भर करता है। यदि यह कम गर्म होगा तो गैस ठीक नहीं बनेगी। यदि अधिक गर्म होगा तो भी काम ठीक नहीं करेगा, क्योंकि गैस का असली रंग ब्राउन होता है। इसलिए गैस को गैस होल्डर को देने से पहले बैंड के ऊपर जो वाल्व लगा होता है उसे अच्छी तरह चेक कर लेना चाहिए। इसके बाद आता है 3 नंबर स्टैंड पाइप। यह एक वर्टिकल पाइप है जो बोनट और हाइड्रोलिक बॉक्स को आपस में जोड़ती है। इसके द्वारा गैस बोनट से होकर के हाइड्रोलिक बॉक्स तक पहुंचती है। बोनट उसके बीच वाले ज्वाइंट से पानी डाला जाता है ताकि gas लीक न हो जाए। नंबर 4, हाइड्रोलिक बॉक्स। यह बॉक्स वर्गाकार या आयताकार आकृति का बना होता है। जब स्टैंड पाइप द्वारा gas इसके अंदर आती है तो वह gas पानी के अंदर से जाती हुई डिलीवरी पाइप द्वारा बाहर जाती है। इसके लिए इसमें पानी का सत्र लेवल सही होना चाहिए। यदि पानी का लेवल सत्र अधिक होगा तो gas वही रुक जाएगी, जिससे बैकफायर का भय रहता है। यह पानी इसलिए डाला जाता है कि ताकि gas ठंडी हो जाए और तारकोल उसके साथ आए उसे वही छोड़ दे। इसके लिए एक पाइप लगा होता है, इसके ऊपर प्लग लगा होता है ताकि gas बाहर न आ सके। यदि तारकोल की मात्रा अधिक हो तो हैंड पंप लगाकर तारकोल बाहर निकाल लेना चाहिए। नंबर 5, टेस्ट कॉक। यह डिलीवरी पाइप के बैंड के ऊपर लगा होता है ताकि gas होल्डर में जानी शुरू हो जाए। उस समय gas को टेस्ट करने के लिए gas ठीक बन रही है या नहीं, इसे जलाकर जांचा जाता है। इसके लिए gas के रंग को देखा जाता है। इससे जांचने के तीन रंग आते हैं, सफेद रंग, काला रंग और भूरा रंग, वाइट, ब्लैक और ब्राउन। 6 नंबर में हमारा फिर क्या है, तेल साइफन। यह कप की भांति होता है। इसमें तेल साइफन रखा हुआ होता है। यह फ्लोट की आकृति में होता है। जब इसमें तेल अधिक होता है तो फ्लोट ऊपर उठ जाता है, उठकर तेल नीचे की ओर दबता है। दूसरा, यह इसलिए भी लगाया जाता है या लाभदायक है कि जब गैस बैकफायर करती है तो यह ऊपर उठकर बाहर गिरता है, जिससे गैस ऑपरेटर को पता चल जाता है कि गैस रुकी हुई है। इनलेट पाइप नंबर 4 है, 7, 4 नहीं 7 नंबर क्या है, इनलेट पाइप। इस डिलीवरी पाइप भी कहते हैं, क्योंकि गैस होल्डर को इसके द्वारा ही गैस सप्लाई होती है। नंबर 8, निरीक्षण सुराख। यह सुराख भट्टी के केंद्र में होता है। इसमें एक प्लग लगा होता है। इस सुराख से रिटार्ड की गर्मी को देखा जाता है कि लाल हुआ है या नहीं। नंबर 9, तेल टैंक। यह तेल से भरा होता है। इससे एक पाइप बोनेट तक पहुंचाई जाती है, जिसके द्वारा तेल इसमें से लेकर तेल साइफन और रिटार्ड में पहुंचाया देता है या पहुंचाता है। नंबर 10, मैन वाल्व। यह हाइड्रोलिक बॉक्स के आगे फिट होता है। इसका प्रयोग गैस को बंद करने व खोलने के लिए करते हैं। इसे स्लूस वाल्व भी कहते हैं। गैस होल्डर 11 नंबर, यह माइल्ड स्टील का बना हुआ टैंक होता है। इसका साइज 1200 गुना 12 मिलीमीटर होता है। इसकी सीट की मोटाई मिलीमीटर से मिलीमीटर तक होती है। इसका निचला सिरा बंद और मिलीमीटर से क्या थी, इसकी सीट की जो मोटाई होती है वो 3 मिलीमीटर से 6 मिलीमीटर तक होती है। इसका निचला सिरा बंद और ऊपरी सिरा खुला होता है। खुले सिरे पर एंगल चैन लगाई जाती है। gas लीकेज न हो सके इसके लिए इस टैंक को पानी में रखा जाता है, क्योंकि पानी में gas लीक नहीं होती है और gas पानी में हल्की होती है। जब gas टैंक के अंदर जाएगी तो टैंक अपने आप उठना शुरू हो जाता है। एक टैंक को पानी के अंदर रखने के लिए एक ईंटों व सीमेंट की बड़ी टंकी बनाई जाती है। सीमेंट वाली टंकी की ऊंचाई लोहे के टैंक से बनी टैंक से 300 मिलीमीटर तक होती है, ताकि लोहे का टैंक इसके अंदर पूरा न बैठ सके। सीमेंट टैंक में दो पाइप, एक इनलेट और दूसरा आउटलेट लगे होते हैं तथा साथ में एक छोटा टैंक और बना होता है। इसमें gas के साथ जो तारकोल आता है उसे उसमें डालते हैं। तारकोल छोटे टैंक में डालने के लिए हेड पंप का प्रयोग करते हैं, जिससे शुद्ध gas गैस होल्डर में इकट्ठी होती है। इसके बाद gas को बाहर ले जाने के लिए आउटलेट पाइप लगा होता है। gas के कि हमें ज्ञात है कि शुद्ध gas को आग नहीं लगती जब तक उसमें ऑक्सीजन न मिलाई जाए। आपको पता है कि एसिटिलीन जो सिलेंडर होता है या हमारा एलपीजी सिलेंडर होता है, अगर उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तब तक वहाँ पे आग नहीं लग सकती है। अगर देख लीजिए कहीं पे आग लग जाती है और वहाँ पे हवा चलती है और हवा तेज होगी तो वो आग फैलेगी। ठीक है, जैसे बंद कमरे में आग लगेगी तो वो आग वहीं की वहीं आग लग के, क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन की मात्रा कम है तो वो आग ऑटोमेटिक अपने आप बुझ जाएगी। इसीलिए इस प्रकार गैस होल्डर में ही ऑक्सीजन मिलाई जाती है। हवा मिलाने के लिए तीन प्रकार के ब्लोअर प्रयोग किए जाते हैं, हैंड ब्लोअर, मशीन ब्लोअर और प्लग सिस्टम। पहले हैंड ब्लोअर से हवा भरी जाती है, gas जाती है, लेकिन आजकल मशीन ब्लोअर से भरी जाती है। यह बिजली द्वारा चलता है जिससे जल्दी होती है। यदि किसी कारण हैंड ब्लोअर और मशीन ब्लोअर काम न करे तो प्लग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए इनलेट पाइप में ही एक प्लग फिट होता है। जब gas भरनी बंद कर दी जाती है तो प्लग द्वारा हवा ऑक्सीजन भर दी जाती है। हवा व gas भरते समय इसमें लगी चैन पर भार रखा जाता है ताकि टैंक ऊपर उठता जाए। टैंक में जितनी हवा अंदर जाती है जाती जाएगी, टैंक ऊपर उठता जाएगा, क्योंकि हवा gas से भारी होती है। इसलिए gas बाहर नहीं आती है और हवा gas को नीचे दबाती है। gas जैसे जैसे gas खर्च होती है, टैंक अपने आप नीचे बैठता रहता है। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया इस वीडियो में कि gas plant के प्रमुख भाग व उनके कार्य, कौन से कौन से कार्य gas plant में जो लगे होते हैं भाग, वो किस प्रकार से अपना कार्य करते हैं। और अगर आप लोगों को gas plant के प्रमुख भाग की जानकारी अच्छी लगी और उनके कार्य के बारे में इस वीडियो में आपको अच्छा लगा तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, लाइक करना। इसी के साथ दोस्तों आपसे मिलते हैं हम अगले वीडियो में। इसी के साथ ओके, thank you.